अगर आप इसी तरह से टेक वीडियो और डेली टेक न्यूस से आते हैं और किसी भी कर्मेंट जोब या ओलेवर के त्यारी करना चाहते हैं तो प्लीज चैनल में जरू सब्काइब करें यह ट्रैटिक बटन को दबाके और साथ इसके बगल में आप लेख रहा हूंगा बैल आ करता है इंदम फ्री और पॉस्ट है तो प्लीज यह सब्सक्राइब करें और बैल लागन को जो दबाएं तो जो भी आपका ओ लेबल का प्रेटिकल और वाइबा हुआ था आपका अटाइस और उनतिस जुलाई को तो उसी के संदर में यह वीडियो है तो जो लोग अपना प्रेटिकल और वाइबा देख के आये थे उनको पता चल गया हो किस पकार को सन आये थे और किस पकार का वाइबा हुआ था तो और जो नए च्टुडेंट है जो नहीं जानते हैं उनके लिए वीडियो काफी है लोगी तो यह जो को सन मैंने पूट अप की है और जो के लिए एक्जाम में हैर्फुल होंगे तो चलिए देख लेते हैं किस पकार से को सन पूट अप किये गए तो दो जाट था अर जहां का अलग अलग सिस्टम था तो उसके लिए आपको एक जैसे नहीं मिलेगा मैटर माल लिए आपको किसी इंस्टूट में कुछ और को सन प सकते हैं यह आपको हो सकता है कि तीन से चार आपके सेट बनते हैं तो आपके सेटी में कौन सा सेट पेपर आया है तो उससे आप से वो कोस्टन बनते हैं तो मेरे पास जो पेपर प्राप्ट हुआ है जो स्टूटन ने मुझे बताया है इमेल के माधियम से तो मैं आपको व नेम था पर्चेस, प्राइज और अधर नेम आपका इसमें कराना था इसमें आपको क्या करना था फ्रॉम को थूरू 5 डेटा एंड़ुट करवाने थे सौट इन अल्फाबेट अकॉर्डेंग टू बुक नेम और सौट इन असेंडिंग ओडर एकॉर्डिंग टू प्राइज तो सिंपल सा था आपको MS Access पर पर्फॉर्म करना था आपको ओलेटी बढ़ा जा जुगा किस पगारतिस को टास्क करना था प्रीवेस आप वीडियो देख सकते हैं पेपर वाली तो उसमें आपको उसके आंसर सलूशन मिल जाएगा किस पगारत आपको एक image add कराना था डिस्पले आपको HTML कोडिंग के थुरू और उस पर जब आपको किलिक करेंगे बटन पर या image पर जो भी आपको बताया गया हो उसको आपको remove हो जाना चाहिए वो यह आपको वहाँ perform task करना था यह आपको HTML की program इसमें करने थी तो basically simple सा है आप कर सकते ह हैं उसका जो question C का put up किया गया था आइट a program to find the sum of prime number between 100 to 500 तो यह आपको प्रिवेस के paper देखेंगे जो मैंने solution बताये हैं आपको उसमें आपको यह question जरूर मिल जाएगा हर paper में आपको पूछा गया है तो मैंने बताया था आपको question repeat होते हैं most important थे अगर आपने प्रेटिकल किया वीडियो देखी हैं नहीं देखी ही तो फिर देखें अगर आप प्रेटिकल में पास होना चाहते हैं तो तो इसमें आपको एक सो एक सो एक से लेके 400 दिनान में रखके आपको प्रेंट कराने थी तो बहुत सिंबल सा प्रोग्राम है इसका आपको answer techvideo.movie website पे आपको म प्रोग्राम को रन करवा के देखा था मेरे दो successfully run हुए थे सामने एक successfully run नहीं हुआ था उनके सामने बट एक बाद में हुआ जिससे कोई फाइदा नहीं तो यह उन्हों के साथ mistake हुई थी उन्हों दो program run करके तीन प्रोग्राम उनको run करने थे तो दो नहीं करके दिखा थी एक उनका नहीं हो पाया था यह हुआ तो बाद में हुआ लेकिन जब वो चले गए तो उससे मतलब नहीं बन होता है या array linear और non-linear क्या होता है आपका array कोशन पूचा गया तो यह आपके वाइबार कोशन पूचे गए थे इनसे तो आप देख सकते हैं कोशन यहाँ पे आपको अब लेवल है और third global और variable global में क्या फार्क होता है fourth आपका prime number किसे कहते हैं fifth prime number का output क्या आया था जो आपने solve किया था जो prime number यहाँ पे आपको solution कराए गया था इस कोशन में उसका आपका output किया था तो basically आप देख सकते हैं वाइबाम किस पर कोशन से put up किये गया था उसका इसका prime number के total sum को निकालने के लिए तुमने कौन सा loop use किया था तो यहाँ आपको loop का बारे में पूचा गया कौ student से तो student का यह email का answer है उसका कुछ question put up किये था कई other student में जैसा कि मैं answer मिले है तो TCP यह वाइबाम से पूचा गया TCP and UDP क्या है OSI layer with name बता है network name and classes और IP address तो इस परकार के question से put up किये गया था तो basically आप देख सकते हैं कि सब जगाँ आपको अलग-अलग question और question paper भी आपको different मिले देंगे तो इससे आपको benefit होता है कि जितने प्रिवस के paper हैं उनको जरूर देखें उनसे आपको काफी helpful होगी यह वीडियो भी आपके लिए काफी helpful होगी जो कि इसमें जो question put up किये आपको live दिख रहा है कि यह question इस वारायत है जो कि यह paper publish होगा समय लगेगा publish होने में तो अभी आप मैं देख रही है आप इसको note कर लें question को उनके answer ढोंड के कहीं save कर लें जो next तुवारा प्रेट कर देंगे January 2019 में तो आपके लिए काफी helpful होगी तो आसकरते आपको question समय आगा हो इसके answer आपको सारे publish कर दे जाएंगे website पे तो thank you for watching कर दो कर दो